दोस्तो भालू के बारे में कहा जाता है कि ये अकेला रहना पसंद करता है और जब ठंड का मोसम शुरू होता है तो ये अपने घरों में घुच जाता है और जब तक मोसम नॉर्मल नहो ये अपने घर से बाहर नहीं निकलता भालू ही एक ऐसा जानवर है जो अपने खाने में घास फोस फल फुरूट और गोश्ट वगरा सभी चीज़े यूज़ कर लेता है भालू के अंदर देखने सुनने और सुनने की बहुत ही जबरदस ताकत होती है वो दूर से ही शिकारी के आने का पता लगा लेता है दुनिया भर में भालू के तकरीबन 8 किस में पाए जाती है भालू अपने पिछले दोनों टांगों पर खड़ा होकर इनसानों की तरह चल भी सकता है और सामने आने वाली चीज़ को अच्छे से देख सकता है भालू के बारे में ये भी कहा जाता है ये तेरने में बड़ा माह इसके आलावा आजकल जो हम अपने घरों में बच्चों को भालाने फुसलाने और उन्हें खिलने के लिए पपेट ला कर देते हैं वह अक्सर भालू का ही होता है